बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो आम आदमी पार्टी को बेहद अच्छी तरीके से जानते थे, पहले उनका हिस्सा भी रहे हैं। इसी पर बातचीत करने के लिए इस वक्त कपिल मिश्रा जी हमारे साथ मौजूद है, क्योंकि वो गुजरात में भी आए हुए हैं और यहाँ पे इस बार पहली बार मिश्रा जी आम आदमी पार्टी चुनावी मैदान में है। क्या कहेंगे?
नहीं, पिछली बार भी थी, वो अलग बात है कि पिछली बार आ, नोटा से कंपटीशन अच्छा किया था पिछली बार, तो दूसरी बार है मैदान में।
लेकिन सभी सीटों पे नहीं थी। क्या कहेंगे जो इस तरीके से गारंटी पे गारंटी दे रहे हैं, लगातार अरविंद केजरीवाल यहाँ पे आ रहे हैं, बार अभी वापस भी आने वाले हैं।
देखिए, मैं ये कहता हूँ कि आप गारंटी उस चीज़ की दीजिए जो चीज़ आपने डिलीवर की हो। जैसे आप यहाँ पे बोल रहे हैं कि हम नौकरी देंगे, तो क्या आपने दिल्ली में नौकरियाँ दी? आपने दिल्ली में नौकरी के बारे में झूठ बोला, दस लाख नौकरी दी, जबकि सरकार की आरटीआई कह रही है तीन हज़ार दो सौ इकतालीस नौकरियाँ दी हैं। तो तथ्य कहाँ है, फैक्ट कहाँ है? आप गारंटी दे किस चीज़ की रहे हैं? आपने कहा कि महिलाओं को एक एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे मुफ्त में, तो क्या आप पंजाब में दे रहे हैं? क्या आप दिल्ली में दे रहे हैं? वहाँ तो आप तनख्वाह भी नहीं दे पा रहे। इस वक्त पंजाब में कर्मचारियों को तनख्वाह नहीं आई है, जब हम बात कर रहे हैं अभी तक तनख्वाह नहीं आई है, सैलरी नहीं आई सरकारी कर्मचारियों की। दिल्ली में टीचर सैलरी मांग रहे हैं, उनको सैलरी नहीं मिल रही है। तो आप गारंटी किस चीज़ की दे रहे हैं? आपका सात साल का जो गवर्नेंस का रिकॉर्ड है उसमें आपने क्या डिलीवर किया है, उसके बारे में भी बात होनी चाहिए।
लेकिन मिश्रा जी, एक चीज़ सवाल यहाँ पे ये भी खड़ा हो रहा है कि अरविंद केजरीवाल जिस तरीके से गुजरात में आके, क्योंकि दिल्ली का मॉडल, पंजाब का मॉडल आके गुजरात में उस तरीके का गुजरात बनाने की बात कर रहे हैं, तो आप तो उन्हीं के पार्टी में रहे थे, क्या लग रहा है कि उसमें कितनी, वो कितना उसको तब्दील कर पाएंगे?
नहीं, देखिए, दिल्ली और पंजाब का मॉडल क्या है, मेरे को हम आज यहाँ पर जो हमने सवाल उठाए हैं वो चर्चा भी यही है कि दिल्ली और पंजाब का मॉडल क्या है विज्ञापन के अलावा, वो उस पर चर्चा होनी चाहिए। क्या दिल्ली में स्कूल बने या पंजाब में स्कूल बने? एक भी ऐसा स्कूल जिसका शिलान्यास आपने किया हो और उद्घाटन भी आपने किया हो, यानी शुरू किया और कंप्लीट किया, एक भी स्कूल, एक भी अस्पताल, एक भी फ्लाईओवर, एक भी स्टेडियम, एक भी कॉलेज दिल्ली में है क्या पिछले सात सालों में? नहीं है। दिल्ली के स्कूल का दसवीं क्लास का पासिंग परसेंटेज 98 से गिरकर 81 में आ गया पिछले 10 साल में। तो क्या ये एजुकेशन मॉडल आप यहाँ पर लेकर आना चाहते हैं? दिल्ली में छोटा सा शहर होते हुए भी गुजरात का सात गुना पॉपुलेशन है दिल्ली से ज़्यादा गुजरात में। गुजरात में 97 घर परसेंट घरों में पानी नल से आ रहा है और दिल्ली में 40 परसेंट घरों में आज भी टैंकर से पानी आ रहा है। तो क्या ये मॉडल आप यहाँ पर लेकर लेकर आना चाहते हैं? या कोरोना में दिल्ली में जो ऑक्सीजन की मारामारी मची और जिस प्रकार से उस वक्त आपने ठेके खोलने शुरू कर दिए मोहल्ला क्लिनिक खोलने की जगह, तो क्या ये मॉडल आप यहाँ पर ले, तो कौन सा मॉडल जिसमें मंत्री शराब शराब शिक्षा मंत्री शराब मंत्री बन जाए, वो मॉडल लेके आना चाह रहे हैं? क्या है वो मॉडल? यही मैं सवाल उठाने के लिए यहाँ पे आया था।
लेकिन अरविंद केजरीवाल जी तो ये कह रहे हैं कि जो उनका शिक्षा मॉडल है वो बेहतरीन मॉडल है जिसे न्यूयॉर्क टाइम्स तक ने कवर किया है, और वो इस बेहतरीन मॉडल को गुजरात में इम्प्लीमेंट करवाना चाहते हैं। पूरी तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने बनाया है।
मैं यही तो पूछ रहा हूँ कि कहाँ बनाया है वो इंफ्रास्ट्रक्चर और क्या है वो मॉडल।
फैक्ट ये है कि 2012 में दिल्ली में दसवीं में 98 परसेंट बच्चे पास होते थे और 2022 में 81 परसेंट बच्चे पास हो रहे हैं। तो ये मॉडल है क्या? दिल्ली में पिछले सात सालों में कौन सा स्कूल बना है, ये मॉडल है क्या? ये सारी बातें उन चीज़ों से ध्यान भटकाने की कोशिश है जिन अपराधों में सत्येंद्र जैन को जमानत नहीं मिल रही है और सिसोदिया जी के ऊपर केस दर्ज है। तो मुझे ये लगता है कि आप जब बोलते हैं कि मेरा एजुकेशन मॉडल है तो आपके बच्चे पहले कितने पास होते थे, अब कितने पास होते हैं। आप जब बोलते हैं मेरा हेल्थ मॉडल है तो कोरोना में वो हेल्थ मॉडल मोहल्ला क्लिनिक कहाँ चली गई थी? इन चीज़ों के बारे में संवाद होना खुलकर। अगर आप बोलते हैं नौकरी मेरा मॉडल है तो दिल्ली में कहाँ थी, किसको दी है नौकरी, पंजाब में किसको दी है नौकरी? ये सवाल है जिनको पूछा जा रहा है। क्यों आज पंजाब में सैलरी देने के लाले पड़ गए, दिल्ली में सैलरी देने के लाले पड़ गए?
लेकिन वो कह रहे हैं कि बिजली तो हमने फ्री कर दी। अभी अभी राघव चड्ढा ने ट्वीट किया था और कहा कि देखिए पंजाब में भी बिजली फ्री हो गई।
मैं ये पूछना चाहता हूँ कि बिजली कंपनियों के भ्रष्टाचार के ऊपर क्या कार्रवाई हुई है पिछले दस साल में, जिन बिजली कंपनियों से लड़ते हुए आप आए थे? दिल्ली में चाणक्यपुरी, जो कि इंटरनेशनल जितने भी एम्बेसडर्स हैं उनका हब है, सारे दूतावास वहीं हैं, वहीं पर संजय बस्ती में पंद्रह दिन से बिजली नहीं आ रही है। तो इस मॉडल को आप यहाँ पे लेके आना चाहते हैं क्या? पहले आप राजधानी पंद्रह दिन बिजली के बिना,
आज ही ट्वीट किया है, आज ही ट्वीट किया है कि हम सूरत के टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को 24 घंटे बिजली दें।
यही मैं कह रहा हूँ, सूरत से पहले संजय बस्ती में तो दे दो, वो तो राजधानी में है, दिल्ली के बीचों बीच है, दिल्ली के दिल की धड़कन चाणक्यपुरी, जहाँ सारे दुनिया के दूतावास बने हुए हैं, वहाँ पंद्रह दिन से बिजली नहीं आ रही है। तो आप सूरत में बिजली देने से पहले संजय बस्ती में बिजली दीजिए। वहाँ पर हजारों बिना बिजली का आप कल्पना कर सकते हैं, पंद्रह दिन आप बिना बिजली के रह सकते हैं? आपको नहीं रहना पड़ा होगा क्योंकि आप यहाँ पर हैं। दिल्ली में पंद्रह दिन हजारों परिवार पंद्रह दिन से बिना बिजली के आज रह रहे हैं, आज की तारीख में। आप अभी अपना रिपोर्टर भेज के देख सकते हैं। तो कहाँ है वो मॉडल जिसकी बात हो रही है?
लेकिन एक चीज़ ये भी समझना चाहते हैं कि लगातार देखिए वहाँ पे सीबीआई ने शोकॉज नोटिस जारी किया, उन लुकआउट नोटिस जारी किया मनीष सिसोदिया जी के खिलाफ और प्रेस कॉन्फ्रेंस गुजरात में आके की। क्या लगता है कि गुजरात के वोटर्स को लुभाने के लिए ये सारी चीज़ें की जा रही है?
देखिए, दो चीज़ों की, दो चीज़ों की कोशिश है। पत्थर गुजरात पे मारो, निशाना मोदी जी पे लगाओ और दुश्मनी भारत से निभाओ। तो इस वक्त ग्लोबल स्टेज पर यहाँ वो चुनाव जीतने के लिए नहीं आ रहे हैं, यहाँ पर वो केवल गुजरात को और मोदी जी को बदनाम करने के लिए आ रहे हैं। चुनाव जीतने की ना उनकी यहाँ पर इस वक्त पोजीशन है ग्राउंड पे, ना उस उनकी वो इंटेंशन है। आपको इंटेंशन समझनी होगी केजरीवाल और मनीष सिसोदिया गुजरात क्यों आ रहे हैं। पत्थर गुजरात पर, निशाना मोदी जी पर और दुश्मनी भारत से। ग्लोबल जो भारत की आज सिचुएशन है, भारत की आर्थिक जो स्थिति है, कोरोना काल के बाद जिस प्रकार भारत खड़ा हुआ है पूरी दुनिया में एक रोल मॉडल के रूप में, इसको चोट पहुंचाने के लिए जितनी भी भारत द्रोही शक्तियां हैं वो सारी यहीं पर ही आएंगी और कैंपेन चलाएंगी। ये केवल उसका कैंपेन है, ये चुनावी कैंपेन नहीं है, ये पॉलिटिकल कैंपेन नहीं है। ये गुजरात को, मोदी जी को और अल्टीमेटली भारत को हिट करने के लिए कैंपेन चलाया जा रहा है।
लेकिन मनीष सिसोदिया और दूसरे आम आदमी पार्टी के नेता तो कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल एक अच्छे प्रधानमंत्री भी बन सकते हैं।
देखिए, अगर तिहाड़ के कैदियों के बीच में कोई चुनाव होगा तो मनीष सिसोदिया और केजरीवाल उसको जीत पाएंगे, क्योंकि वो रहेंगे ही वहीं आने वाले टाइम में।
तिहाड़ कैदी महासंघ का अध्यक्ष बन सकते हैं केजरीवाल जी और उसके उपाध्यक्ष मनीष सिसोदिया जी बन सकते हैं थोड़े दिनों में, क्योंकि जिस प्रकार का भ्रष्टाचार और करप्शन इन लोगों ने किया है, मुझे नहीं लगता कि तिहाड़ से बाहर
वो तो कहते हैं, लेकिन वो तो कहते हैं कि हमारी सरकार भ्रष्टाचार फ्री सरकार है।
तो सत्येंद्र जैन को जमानत क्यों नहीं मिल रही? तो जितेंद्र तोमर कन्विक्ट क्यों हो गए? जिस जिसको इन्होंने बोला ईमानदार है उसको कोर्ट के द्वारा सजा मिली है, कोर्ट ने कन्विक्ट किया है, तो इसका मतलब तो आपकी बात ही झूठी साबित हुई। आपने जितेंद्र तोमर को बोला भारत रत्न मिलना चाहिए, कोर्ट ने कहा कि जेल में जाना चाहिए। आपने सत्येंद्र जैन को बोला भारत रत्न मिलना चाहिए, कोर्ट जमानत नहीं दे रहा है। आप मनीष सिसोदिया को बोल रहे हैं भारत रत्न मिलना चाहिए और खुद ही बोल रहे हैं कि निश्चित जेल जाएगा। तो मुझे लगता है अगली अपने लिए भी भारत रत्न की मांग कर लेंगे थोड़े दिनों में, क्योंकि जेल उनका वही गति है।
लेकिन जिस तरीके से गुजरात के अंदर वो गारंटी पे गारंटी दे रहे हैं, कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि बीजेपी नहीं चाहती है कि गुजरात में वो लोग आए और इसलिए उनके खिलाफ इस तरीके की कार्यवाही की जा रही है।
किसी गंजे से बाल उगाने का तेल खरीदोगे आप? ये केजरीवाल का गारंटी है। गंजा कंघी बेच रहा है, गंगा बाल, गंजा बाल उगाने का तेल बेचने निकला हुआ है और बोल रहा है ये तेल लगाओगे तो लंबे लंबे बाल हो जाएंगे। तो भाई अपने उगा ले। दिल्ली में नौकरियां कहाँ हैं? तीन हज़ार दो सौ इकतालीस नौकरियां पिछले सात सालों में, और आप गुजरात में कह रहे हो सबको नौकरी दे दूंगा। पंजाब में तनख्वाह नहीं दे पा रहे, गुजरात में कह रहे हैं हज़ार रुपये दे दूंगा। तो मेरे को नहीं लगता कि गं, गंजे से बाल उगाने का तेल, और वो भी गारंटी के साथ, यहाँ तो हीरे को पहचानने वाले लोग रहते हैं, यहाँ नहीं बिकने वाला।
चलिए, ये थे कपिल मिश्रा जी, जिनका कहना है कि यहाँ पे हीरे पहचानने वाले लोग हैं और गुजराती लोग हमेशा हीरे को पहचानते हैं। कैमरामैन उज्जवल ओझा के साथ गोपी घांगर, अहमदाबाद, आज तक।